Hello students, welcome to padhlena। और आज मैं कराने जा रहा हूँ नाइन्थ क्लास का एक और राइटिंग सेक्शन का टॉपिक जिसका नाम है script writing. Script writing को Screenplay Writing भी कहा जाता है, तो आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले के अंदर। प्लस इस टॉपिक को मैं कराऊं इससे पहले मैं इसकी डेफिनेशन और इसके कुछ एलिमेंट्स के बारे में बताना चाहूंगा। फिर हम इसका फॉर्मेट देखेंगे और फॉर्मेट में कौन-कौन से एलिमेंट इंक्लूड करने चाहिए, किस तरीके से आपको एक स्क्रिप्ट लिखनी चाहिए। प्लस इसके दो एग्जाम्पल भी लेकर आया हूं जिससे आपको और भी क्लियर हो जाएगा कि स्क्रिप्ट राइटिंग होती क्या है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। A script screenplay is a specific type of script written for a screen. बोल रहा है स्क्रिप्ट या स्क्रीन प्ले एक तरह का राइटिंग फॉर्म होता है एक स्टोरी का, जो स्क्रीन के लिए लिखा जाता है, जो एक वीडियो के लिए लिखा जाता है, या बोल सकते हो मूवी के लिए लिखा जाता है या फिल्म के लिए। Typically intended for film, television और वीडियो। तो ये सारी चीजें फिल्म, टेलीविजन के लिए बनाई जाती है, मतलब स्क्रिप्ट जो है वो फिल्म, टेलीविजन या वीडियो प्रोडक्शन के लिए बनाई जाती हैं या लिखी जाती हैं। It serves as a blueprint for film maker. जो भी फिल्म मेकर होते हैं, जो भी वीडियो मेकर्स होते हैं, वो उनको एक ब्लूप्रिंट देता है एक तरीके से कि वीडियो के अंदर क्या-क्या एलिमेंट्स डालने हैं, कैसे एक वीडियो को प्रोड्यूस करना है, क्या-क्या चीज़ें उसके अंदर रखनी है, कौन-कौन से सीन रखने हैं, कौन-कौन से कैरेक्टर लेने हैं, क्या-क्या कैरेक्टर की फीलिंग होनी चाहिए, सेटिंग कैसी होनी चाहिए, प्लॉट कैसा होना चाहिए। Providing a detailed instruction for how the visual and auditory element of the story will be translated onto the screen. बोल रहा है कि ये जो स्क्रिप्ट होती है ये बेसिकली एक डायरेक्टर को ये बताती है कि क्या-क्या हमें इंस्ट्रक्शंस फॉलो करने होंगे जिससे एक स्टोरी को आप बहुत ही अच्छे से विजुअलाइज कर सकते हो और उसके अंदर जो ऑडिटरी एलिमेंट्स होते हैं वो आप दिखा सकते हो एक स्क्रीन के ऊपर। मतलब कि जब वीडियो के फॉर्म में एक स्टोरी बनकर आएगी तो वो कैसी दिखेगी, क्या कैरेक्टर की फीलिंग्स होंगी, क्या ऑडियंस को फील होगा जब वो एक स्टोरी को या फिल्म को देखेगा। आपने देखा होगा कि जो, अ, स्टोरीज होती है, जो फिल्म होती है, वो इतनी इजीली नहीं बनती। उसके लिए आपको स्क्रिप्ट चाहिए, स्क्रिप्ट के अंदर आपको प्लॉट चाहिए, प्लॉट के अंदर टाइम, सीन्स, डायलॉग्स, मोनोलॉग्स और कैरेक्टर्स, है ना, बहुत सारी चीजें चाहिए होती हैं। ये सारी चीजें एक स्क्रिप्ट हमें देती है, एक ओवरव्यू दे देती है कि हाँ इसके अंदर, इस सीन के अंदर हमें ऐसे ऐसे डायलॉग बोलने हैं, इस तरीके से हमें फील करना है, है ना, ये टाइमिंग होगी, ये जगह होगी, हर एक चीज स्क्रिप्ट के अंदर लिखी होती है। तो एक तरीके से कह सकते हो कि एक वीडियो का, एक छोटे से सीन का, एक कह सकते हो एक छोटे सी मूवी का भी बोल सकते हो, कोई भी वीडियो का एक ब्लूप्रिंट होता है जो रिटर्न फॉर्म में होता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, स्क्रिप्ट बोलते हैं। It involves creating compelling stories, developing characters, crafting dialogues, structuring scenes in the format suitable for production. तो स्क्रिप्ट राइटिंग के अंदर हमें क्या-क्या चीजें डालनी होती हैं, तो एक स्टोरी डालनी होती है, ऑफ कोर्स ओवरव्यू तो स्टोरी होगी, एक थीम होगा, एक पर्टिकुलर जॉनरा होगा, है ना, उसके अंदर हम कैरेक्टर को डेवलप करते हैं, कैरेक्टर क्या बोलेगा, क्या फील करेगा, क्या महसूस करेगा, जो भी चीज।
चीज़ें हैं। डायलॉग्स कैसे बोले जाएंगे, है ना, दो, दो कैरेक्टर हैं या तीन कैरेक्टर, उनके डायलॉग्स क्या होंगे, क्या वो बोलेंगे, कब कौन बोलेगा, कैसे बोलेगा, वो सब एक स्क्रीन प्ले या स्क्रिप्ट में होता है, ठीक है। सीन भी कौन-कौन से होंगे, कब कब सीन होंगे, वो भी होते हैं। तो जो भी प्रोडक्शन है, जो भी बना रहा है मूवी को, वो स्क्रिप्ट इस प्रकार लिखेगा जिससे उसको you know, uh, suitable रहेगी, हाँ इसी तरीके से मुझे मूवी बनानी है, ठीक है। अब देखो, स्क्रिप्ट स्क्रीन प्ले से अलग होता है सीन। कई बच्चों को सीन और स्क्रिप्ट में और स्क्रीन प्ले में कंफ्यूजन होती है। तो जो सीन होता है वो स्क्रिप्ट का एक छोटा सा हिस्सा होता है। स्क्रिप्ट बहुत बड़ी होती है और स्क्रिप्ट के अंदर बहुत सारे सीन हो सकते हैं, मल्टीपल सीन्स हो सकते हैं, ठीक है। सीन्स एक छोटी सी चीज होती है या छोटा सा हिस्सा होता है स्क्रिप्ट का, जिसके अंदर खुद के कैरेक्टर्स होते हैं, खुद के डायलॉग्स होते हैं, खुद का स्लॉट होता है, प्लॉट होता है, है ना, प्रॉब्लम्स होते हैं, कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, है ना। जैसे ही आप सेटिंग को चेंज कर दोगे, टाइम को चेंज कर दोगे, आपका सीन भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। तो सीन एक अलग चीज है और स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले एक अलग चीज है, ठीक है। तो सीन के बारे में भी देख लेते हैं। A scene is a specific segment of a story telling written in a larger narrative, while a script is the complete written document that encompasses the entire story. बोल रहा है यहाँ पे एक सीन जो है एक स्पेसिफिक सेगमेंट होता है स्टोरी टेलिंग का, स्टोरी टेलिंग का एक छोटा सा हिस्सा होता है और स्क्रिप्ट बहुत बड़ा रिटन डॉक्यूमेंट होता है एक स्टोरी का, पूरी एंटायर स्टोरी का, पर जो सीन होता है वो एक छोटा सा हिस्सा होता है, ठीक है। सीन के अंदर खुद ही डायलॉग्स होते हैं, है ना, खुद ही टेक्निकल इंस्ट्रक्शंस होते हैं जो प्रोडक्शन करता है, ठीक है, समझ गए। तो सीन अलग होता है, स्क्रिप्ट और स्क्रीन प्ले अलग होता है, ठीक है। तो मैं आपको बताऊंगा स्क्रिप्ट के अंदर सीन क्या होता है, ठीक है, वो भी मैं आपको बता दूंगा, तो आपको दोनों में ही डिफ्रेंशिएट समझ आ जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि सीन, अ, स्क्रिप्ट राइटिंग लिखते कैसे हैं। पहले देख लेते हैं की फीचर्स ऑफ स्क्रीन प्ले या स्क्रिप्ट राइटिंग। सबसे पहले फॉर्मेट, फॉर्मेट को समझ लो आप। Screen plays include scene heading. तो सबसे पहले हमारे अं-, जो स्क्रिप्ट राइटिंग होती है उसमें सीन हेडिंग आती है, बिल्कुल शुरुआत में आती है सीन हेडिंग, बताऊंगा कैसे होती है, आगे देखेंगे हम। एक्शन का डिस्क्रिप्शन आता है, फिर एक्शन कैसे डिस्क्राइब होगा, पूरा एक्शन क्या होगा, कैसे कुछ करा जाएगा सीन के अंदर, वो होता है। फिर कैरेक्टर का डायलॉग्स डेवलप किए जाते हैं। कैरेक्टर ऑफ कोर्स अगर आप स्क्रिप्ट लिख रहे हो तो कैरेक्टर, कैरेक्टर होंगे उसके अंदर, कैरेक्टर क्या डायलॉग बोलेंगे, किस तरीके से बोलेंगे, और ट्रांजिशन होता है। ट्रांजिशन तब होता है जब हम एक सीन से दूसरे सीन में जाते हैं, तो वो ट्रांजिशन होता है, ठीक है। This format ensures clarity and consistency and allow filmmaker to quickly understand the structure of the story. तो ये जो फॉर्मेट होता है ये बेसिकली बताता है, बहुत क्लियरिटी बताता है कि हाँ ये सीन के बाद ये सीन आएगा, इस सीन के बाद ये सीन आएगा, है ना। और कंसिस्टेंसी भी, कंसिस्टेंसी भी रहती है कि इस सीन के बाद ये सीन शूट करना है हमें, और फिल्म मेकर जो है समझ पाते हैं कि हाँ स्टोरी क्या है, कैसे स्टोरी आगे बढ़ रही है। अगला है visual story telling. Yes, it is, this is very important, क्योंकि जो, अ, ऑडियंस होती है वो देखना चाहती है एक फिल्म को विजुअली, है ना, वो समझना चाहती है, वो डर महसूस करना चाहती है, वो, वो थ्रिलर महसूस करना चाहती है, वो फीलिंग महसूस करना चाहती है जो उनका फेवरेट कैरेक्टर महसूस कर रहा है। तो विजुअली स्टोरी टेलिंग होती है इसके अंदर, स्क्रीन प्ले के अंदर, स्क्रिप्ट राइटिंग के अंदर। तो screenplay focuses on visual story telling, मतलब आप जब पढ़ोगे तो आपके दिमाग में इमेज बनने लगेगी, स्टोरी डेवलप होने लगी, पिक्चर आने लगेगी।
यूजिंग डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज, तो इसलिए इसके अंदर हम क्या यूज करते हैं, डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं। पेंट और डिस्क्रिप्टिव लैंग्वेज क्या करती है, हमारे दिमाग में एक क्लियर इमेज बनाती है और जितने भी एक्शंस हो रहे हैं, जितने भी एक्ट हो रहे हैं, उन सबका मैसेज कन्वे करती है हमें। सेटिंग बताती है हमें कि सेटिंग कैसा है, मूड कैसा है हर एक सीन का, सैड वाला मूड है या हैप्पी वाला मूड है, एक्साइटेड वाला मूड है, सरप्राइज्ड वाला मूड है। तो हम जब हम फिल्म देखते हैं तो हर एक सीन में हमें अलग-अलग चीज़ें महसूस होती हैं, और वो क्यों महसूस होती हैं, जस्ट बिकॉज इतने विविडली उसको लिखा जाता है, इतने क्लियरली उसको लिखा जाता है, ठीक है। फिर डायलॉग्स, डायलॉग्स तो बहुत इंपॉर्टेंट है, डायलॉग के बिना आपको कुछ समझ ही नहीं आएगा। तो dialogue is a crucial component of screenplay. Screenplay का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है dialogue, as it allows character to communicate with each other. इससे हमें पता चलता है कि जो कैरेक्टर्स है वो आपस में क्या महसूस कर पा रहे हैं, क्या आपस में बातें कर पा रहे हैं, और उनके थॉट्स रिवील होते हैं उनके लैंग्वेजेस से, उनके डायलॉग से, इमोशंस होते हैं और उनके अंदर क्या मोटिवेशन चल रही हैं वो हमें पता चलता है, राइट। तो जब हम डायलॉग सुनते हैं तो हमें और भी अच्छे से क्लियर पिक्चर बनने लग जाती है एक मूवी की, एक, एक एक्शन की, एक सीन की, ठीक है। Action and description, yes, action and description नहीं दोगे तो कैसे किसी ऑडियंस को समझ आएगा कि हाँ क्या हो रहा है, या फिर जो डायरेक्शन, डायरेक्टर है या जो, अ, एक्टर है, एक्ट्रेसेस है, उनको कैसे समझ आएगा कि उनको कैसे एक्ट करना है, कैसे इमोशंस दिखाने हैं, कैसे फील करना है, राइट। तो डायरेक्शन एंड डिस्क्रिप्शन तो होना चाहिए। Alongside dialogue, screenplay include action description की कैसे आपको कोई चीज एक्ट करनी है, आपको गुस्सा कब दिखाना है, आपको हैप्पी कब होना है, आपको रोना कब है, तो एक्शन डिस्क्रिप्शन तो होना चाहिए। Detail physical action of character, character का क्या एक्शन होगा फिजिकली वो दिखाना है, as well as the overall atmosphere. और यस, जो सेटिंग है उसका ओवरऑल एटमॉस्फेयर क्या है, टेंशन बिल्ड होना चाहिए किसी सीन के अंदर, तो किसी सीन के अंदर सरप्राइज्ड होना चाहिए, टोन कैसा होगा हर एक सीन का वो दिखाने के लिए हमें एक्शन डिस्क्रिप्शन देना होता है एक किसके अंदर, अ, स्क्री-, अ, script writing के अंदर। Structure, screenplay typically follow a 3 act structure. तीन, देखो एक स्क्रिप्ट के अंदर आपको 3 एक्ट स्ट्रक्चर देने होंगे। सबसे पहले क्लियर बिगनिंग, कि बिगनिंग कैसे हुई, बिगनिंग में क्या मूड था, कैसा था, क्या हुआ, कैरेक्टर के क्या मूड थे। फिर मिडल, मिडल के अंदर आपको प्रॉब्लम देना है, है ना, जो भी प्रॉब्लम होता है, और एंड, और एंड में क्या हुआ। तो each act contains multiple of scene. हमें, मैंने बताया था आपको कि हर एक स्क्रीन के अंदर, हर एक स्क्रिप्ट के अंदर बहुत सारे सीन्स होते हैं, तो मल्टीपल सीन्स होंगे that builds upon each other, वो एक दूसरे के ऊपर बनाए गए होंगे, मतलब पहला वाला सीन रिलेटेड होगा दूसरे वाले सीन से, दूसरा वाला तीसरे से, है ना, जिससे टेंशन क्रिएट होगी, कॉन्फ्लिक्ट होगा और उसका सॉल्यूशन भी देखने को मिलेगा। तो ये की फीचर्स होते हैं स्क्रीन प्ले के, जिससे आप अच्छी खासी एक स्क्रीन राइटिंग लिख सकते हो, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं फॉर्मेट क्या है, हमें क्या-क्या चीजें इंक्लूड करनी चाहिए। स्टार्ट करते हैं। The format of a scene in script typically follows industry standards. तो देखो जो भी इंडस्ट्री लोग, इंडस्ट्री में जैसे स्क्रिप्ट लिखी जाती है बिल्कुल वैसे ही स्क्रिप्ट लिखते हैं हम लोग भी, और हमें आपको भी पेपर में बिल्कुल ऐसी स्क्रिप्ट लिखने को आएगी और यही फॉर्मेट आपको यूज करना है सो that की क्लियरिटी बनी रहे और कंसिस्टेंसी बनी रहे। तो ये रहे ब्रेकडाउन। तो सबसे पहला, सबसे पहले आपको लिखना होता है सीन हेडिंग।
सीन हेडिंग को स्लग लाइन भी बोलते हैं, ठीक है। तो सीन हेडिंग में आपको क्या देना होता है, तो इसमें तीन इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, तीन, ओनली थ्री, कंटेन थ्री पार्ट्स। सबसे पहला ये इंटीरियर, आईएनटी या एक्सटीरियर। अब ये इंटीरियर एक्सटीरियर का क्या मतलब है, तो सीन बाहर हो रहा है तो आप ईएक्सटी लिखोगे, एक्सटीरियर, जैसे कि मान लो ये रूम है, अब इस रूम के बाहर हो रहा है तो मैं लिखूँगा एक्सटीरियर, और इस रूम के अंदर सीन हो रहा है तो मैं लिखूँगा इंटीरियर, ठीक है, समझ गया। तो सीन कहाँ हो रहा है वो बताने के लिए, जैसे मान लो कॉफी शॉप है तो कॉफी शॉप के अंदर हो रहा है या बाहर हो रहा है, अगर अंदर हो रहा है तो इंटीरियर लिखेंगे, बाहर हो रहा है तो एक्सटीरियर लिखेंगे, समझ गए। फिर है लोकेशन, यस, कहाँ हो रहा है, ऑफ कोर्स जैसे मैंने बताया कि कॉफी शॉप में हो रहा है, लाइब्रेरी में हो रहा है, रोड पर हो रहा है, कहाँ हो रहा है, लिविंग रूम में हो रहा है, तो जैसे यहाँ पे लिविंग रूम हो गया, फॉरेस्ट क्लियरिंग में हो गया, फॉरेस्ट की जगह है ना, तो वो चीज़ है। फिर time of the day, yes, क्या टाइमिंग हो रही है, है ना, रात में हो रहा है, मॉर्निंग में हो रहा है, तो ये भी तो क्लेरिफाई करना पड़ेगा ना कि सीन कब हो रहा है, सो that कि जब हम मूवी बनाएँ तो वही सीन रखें ना, वही, अ, हम एटमोस्फेयर रख सकें, राइट। तो ये सारी चीजें, तो आप देख सकते हो एग्जाम्पल ये रहा, इंटीरियर हो रहा है, लिविंग रूम हो रहा है, नाइट हो रहा है। ऐसे एक्सटीरियर भी बोल सकते हो, लिविंग रूम का एक्सटीरियर बोल सकते हो और दिन बोल सकते हो, जो भी है। तो इस तरीके से आपको हेडिंग देनी है सबसे पहले, जिसको हम सीन हेडिंग बोलेंगे, ठीक है। समझ आया? कोई डाउट तो नहीं यहाँ तक? अगर डाउट हुआ तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो। फिर है action description. What is action description? अब आपने बता दिया कि सीन कब हो रहा है, कहाँ हो रहा है, है ना, किस तरीके से हो रहा है। उसके बाद आपको एक्शन बताना है कि आसपास का माहौल कैसा है, कैरेक्टर क्या सोच रहे हैं, कैरेक्टर के माइंड में क्या चल रहा है, लोग क्या फील कर रहे हैं। तो ये पूरा एक्शन का डिस्क्रिप्शन है, आसपास की सेटिंग को डिस्क्राइब करना, वहाँ का माहौल, वहाँ का टेंशन, वहाँ का टोन, सब। तो describe what is happening in the scene, सबसे पहले आपको सीन में क्या हो रहा है वो डिस्क्राइब करना है। तो इसी तरीके से सीन भी लिखा जाता है, है ना। रिटर्न इन प्रेजेंट टेंस, हमेशा सीन को प्रेजेंट टेंस में लिखा जाता है। Limited to what can be seen, और ऑफ कोर्स जब भी आप डिस्क्रिप्शन दो तो उतना ही दो जितना कि आप वीडियो में रिकॉर्ड कर सको, कैमरे में रिकॉर्ड कर सको, तो लिमिटेड रखो। जैसे कि कमरे का माहौल बता दिया कि कमरा जो है मडी है, है ना, वॉल जो है, वॉल का जो पेंट है वो झड़ रहा है, है ना, धुआँ है कमरे के अंदर, जैसे चूल्हा जल रहा है, तो ये एक सीन क्रिएट करता है, एक डिस्क्रिप्शन है। वहां पर एक लेडी है जो खाना बना रही है, है ना, करीबन दो या बोल सकते हो बीस या बीस या इक्कीस साल की है, उसकी आंखों में, आंखों में आंखें लाल हैं, उसके आंखों में से पानी गिर रहा है, धुएं की वजह से वो खाना बना रही है चूल्हे के ऊपर। तो ये एक डिस्क्रिप्शन हो गया। Sets the scene and provide the context of the reader, yes. तो सी जब हम डिस्क्राइब करते हैं तो एक सीन बना देता है, है ना, और सीन बना देगा तो एक जो रीडर है या बोल सकते हो जो देख रहा है मूवी को, तो उसको समझ आता है कि हाँ क्या माहौल चल रहा है। एग्जाम्पल जैसे कि Mary sits on a couch, Mary जो है वो काउच पे बैठी हुई है, है ना, staring at the frame photograph, और काउच पे बैठ के वो दीवार पे एक फोटोग्राफ है उसको घूर के देख रही है on the wall. She sighs deeply, sighs मतलब हाँ, जैसे कि बहुत डीप थॉट में हो, लॉस्ट इन द थॉट। तो आपको समझ आ रहा है ना कैसा सीन बन रहा है, कैसा माहौल बन रहा है, तो वैसे ही।
नेक्स्ट फिर है character dialogue. Yes, third thing is character dialogue. तो सबसे पहले आप सीन का हेडिंग दे दोगे, फिर डिस्क्रिप्शन दे दोगे, फिर कैरेक्टर के डायलॉग्स। कैरेक्टर आपको इन्वॉल्व करने हैं, एक या दो, दो तीन तो होने चाहिए, तभी तो डायलॉग्स बनेंगे। Written beneath the action description, ये एक्शन डिस्क्रिप्शन के नीचे लिखे जाते हैं। Each character's dialogue is proceeded by the name. तो सबसे पहले आपको उनका नाम लिखना है जिसका भी आप डायलॉग लिखना चाहते हो, सेंटर में नाम आ जाएगा एंड कैपिटलाइज, कैपिटल में नाम लिखना है आपको। Dialogue is enclose in quotation mark, quotation mark होता है ऐसे करके, ठीक है, और ये बीच में ऐसे डायलॉग बना दोगे आप। एग्जाम्पल के तौर पे मैरी, मैरी का डायलॉग है और देखो कोटेशन मार्क के अंदर है I miss him so much, तो मैरी का ये डायलॉग है। तभी जॉन है वहाँ पर, जॉन एक और कैरेक्टर है, बोलता है I know Mary, we all do, तो वो समझाने की कोशिश कर रहा है उसको कि यस हम सब करते हैं। फिर है यहाँ पे पैरेंथेटिकल्स, पैरेंथेटिकल्स ये ऑप्शनल होते हैं पर आपको ये इंक्लूड करने चाहिए क्योंकि ये बहुत वैल्यू करते हैं। कैसे? Use to provide additional direction और context for the actor delivering the line. जैसे एक्टर है, अब एक्टर को एक लाइन कहनी है तो उस लाइन को कहने के लिए बहुत सारे टोन, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। तो एक पर्टिकुलर तरीका बताने के लिए आप ये पैरेंथेटिकल यूज कर सकते हो जिसमें आप बता सकते हो कि एक डायलॉग को किस तरीके से बोलना है। और ये हमेशा place beneath the character name, ये हमेशा पैरेंथेटिकल, पैरेंथेटिकल होते हैं, ये, ये होते हैं पैरेंथेटिकल्स, ठीक है, पैरेंथेसिस बोलते हैं इन्हें। और ये बेसिकली इनके बीच में आपको you know feeling लिखनी होती है कि किस तरीके से डायलॉग को बोलना है, place beneath the character name, है ना। और एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मैरी, मैरी के बगल में देखो टीयरफुली, वो रो रही है, मतलब वो बहुत उदास है और तब वो बोल रही है I miss him so much, तो इस तरीके से डायलॉग उसका बोला जा रहा है, ठीक है, समझ गए। तो एक कैरेक्टर, ये बेसिकली, अ, कह सकते हो कि एक्टर के लिए बहुत ज्यादा अच्छा है, एक्टर उस तरीके से एक्ट कर सकता है, वो इमोशन शोकेस कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट ट्रांजिशंस, यस, एक सीन जब खत्म होता है तो उसको हम ट्रांजिशन बोलते हैं। लास्ट में सीन खत्म हुआ और फिर नेक्स्ट सीन स्टार्ट होगा तो वो ट्रांजिशन होता है। ये भी ऑप्शनल होता है पर ये सही होता है सिर्फ जो दैट कि हमें पता चले कि हाँ ये सीन खत्म हो गया, अब अगले सीन हमें परफॉर्म करना है। Use to indicate how one scene transition into next, तो ये बताया जाता है कि एक सीन दूसरे सीन में कैसे पहुँचा। Place and end of the scene, ये हमेशा सीन को ख-, सीन के खत्म होने के बाद लगाया जाता है। जैसे कि कट टू होता है, फेड आउट होता है, डिसॉल्व टू, कट आपने सुना होगा, जैसे बोलते हैं ना डायरेक्टर कट, तो मतलब वहाँ पे सीन खत्म हो गया, ठीक है। लास्ट है एडिशनल सीन्स एलिमेंट्स है, ये कुछ आपको याद रखने चाहिए, ये यूज कर सकते हो, नहीं भी कर सकते। जैसे कि सीन नंबर, अब जैसे मान लो कि एक, अ, स्क्रिप्ट के अंदर आप एक से ज्यादा सीन दिखा रहे हो तो scene 1, scene 2, scene 3, scene 4, तो ऐसे क्या होता है कि हमें पता रहता है कि हाँ इसके बाद ये सीन आएगा, इसके बाद ये सीन आएगा, तो बहुत सही रहता है। Often included at the start of each scene, of course scene के बिल्कुल स्टार्ट में लगा दिया जाएगा सीन 1 सीन 2, है ना। Time and date of the stamps, मतलब कि कब ये टाइम, मतलब किस टाइम पे बनाया जा रहा है, क्या टाइम है, क्या समय है, वो डेट, डेट भी होता है उस पर कि हाँ इस डेट की है ये, ये सीन है, है ना, स्पेसिफिक टाइमिंग, ठीक है। हाँ, कभी-कभी क्या होता है कि हम सीन के अंदर फ्लैशबैक का इस्तेमाल करते हैं, ड्रीम्स का इस्तेमाल करते हैं, है ना, तो उनके लिए भी आपको, अ, ये एडिशनल एलिमेंट्स होते हैं, उनके लिए भी आपको इंडिकेट स्पेसिफिक फॉर्मेटिंग, उनका एक अलग फॉर्मेट होता है जिससे हम पता लगा सकते हैं कि एक्चुअल सीन क्या है और ड्रीम्स और फ्लैशबैक्स वाले कौन से सीन है, ठीक है। आई होप आपको ये फॉर्मेट अच्छे से समझ आया हो, है ना। इन छः के छः एलिमेंट्स को याद रखना, इन्हीं फॉर्मेट का इस्तेमाल करके हम एक सीन बनाने जा रहे हैं। सीन नहीं बोल सकते, script writing लिखने जा रहे हैं। तो देखो मैं यहाँ पे दो एग्जांपल्स लाया हूँ scene writing के। आई होप आपको scene writing और अच्छे से क्लियर हो जाएगी इन दोनों को करने के बाद। तो चलो देखते हैं। The scene depicts encounter between two characters in the coffee shop. आपको भी ऐसे ही क्वेश्चन आ सकता है कि you know आप घूमने गए हो कहीं पे, वहां का सीन डिस्क्राइब करो, है ना, या वहां पे जो भी हो आपके साथ उसके, उस तरीके से इस पे स्क्रिप्ट लिखो, ठीक है। Leading to the arrangement of dinner date and hinting at a potential for a romantic connection. तो ये एक ऐसा सीन है जिसके अंदर दो कैरेक्टर कॉफी शॉप के अंदर मिलते हैं, दो एक्टर्स हैं जो मिल रहे हैं और उनकी एक अरेंजमेंट होती है डिनर डेट की, उस बातों बातों में ही, अ, डिनर डेट की अरेंजमेंट हो जाती है और थोड़ा-थोड़ा हमें उसमें रोमांटिक कनेक्शन भी देखने को मिलता है। शुरू करते हैं सीन लिखना या स्क्रिप्ट लिखना। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पे आपको हेडिंग दे रखी है, इंटीरियर है, कॉफी शॉप है और दिन है, ठीक है। इंटीरियर मतलब कि कॉफी शॉप के अंदर है और दिन का समय है। अब यहाँ पे डिस्क्रिप्शन है, देख सकते हो second element, the cozy, the cozy coffee shop is filled with the aroma of freshly brewed coffee. तो वहां पर बेसिकली क्या हो रहा है कि कॉफी का, कॉफी शॉप का काफी कोजी माहौल है और पूरे कॉफी शॉप के अंदर धीमी धीमी जो है वो कॉफी की स्मेल आ रही है। Soft jazz play in the background as a customer chat and baristas work behind the counter. तो वहां पे बहुत सारे कस्टमर्स हैं जो बेसिकली बातें कर रहे हैं, बैकग्राउंड में जैज म्यूजिक चल रहा है, मतलब एक तरह का म्यूजिक का टोन चल रहा है। वहां पे जो बरिस्टाज हैं, बरिस्टा जो कॉफी बनाते हैं वो अपना काम कर रहे हैं काउंटर के ऊपर, ठीक है। एट द कॉर्नर टेबल, एक, एक साइड में कॉर्नर पे एक टेबल है, सारा थर्टीज टायर्ड बट डिटरमाइंड। तो तीस साल की, देखो थर्टी उसका एज भी लिखा हुआ है कि थर्टी, थर्टी मतलब थर्टीज में अपने, और बहुत थकी हुई सी है पर डिटरमाइंड है, मतलब काम करने में लगी पड़ी है। सिट्स विद हर लैपटॉप, और उसके हाथ में एक लैपटॉप है जिसके साथ वो बैठी हुई है। सिपिंग ऑन अ लाटे, वो लाटे पी रही है। शी टाइप्स फ्यूरियसली, मतलब बहुत तेजी से, मतलब वो बहुत तेजी तेजी से टाइप कर रही है, मतलब कुछ काम कर रही है। डीप इन थॉट्स, और उसके दिमाग में कुछ थॉट्स चल रहे हैं, मतलब ऐसा सीन बनाया गया वहां पे। तो देख लो डिस्क्रिप्शन इतने क्लियरली, इतना विविडली लिखा हुआ है, इतना डिस्क्राइब किया हुआ है उसको कि आपके दिमाग में इमेजरी बन रही होगी कि एक पूरा सीन की पिक्चर बन रही होगी। अक्रॉस द रूम, तभी उसी रूम के अंदर जॉन फोर्टीज, जॉन नाम का एक कैरेक्टर है जो फोर्टी ईयर्स का है, चार्मिंग है, हैंडसम है एंड कॉन्फिडेंट है काफी ज्यादा। एंटर्स द कॉफी शॉप, वो कॉफी शॉप में एंटर कर रहा है। ही स्कैन्स द रूम, पहले वो पूरे रूम को देखता है अच्छे से।
Until his eyes land on Sara, तभी सारा के ऊपर उसकी आँखें जाती हैं एंड स्माइल स्प्रेड, और तभी वो स्माइल करता है अक्रॉस हिज फेस, मतलब उसके फेस से, फेस पे स्माइल साफ झलक रही है। जॉन अप्रोचेस सारा's टेबल, वो सारा के टेबल पे जाता है, क्लियर्स हिज थ्रोट, वो अपने <clears throat> गले को मतलब थ्रोट को क्लियर करता है एंड जाके उससे बात करता है। जॉन बहुत खुशी से, mind if I join you? Sara looks up surprised by the interruption but smiles warmly. तो जॉन जो है वो बहुत खुशी से जाके बोलता है कि क्या मैं आपको ज्वाइन कर सकता हूँ। सारा ऊपर की तरफ देखती है और बहुत सरप्राइज है इंटरप्शन से, बट स्माइल करती है उसको वार्मली, मतलब वो भी उसको जानती है शायद। Sara surprise, oh hi John, sure have a seat. तो बोलते हैं ओ हाय जॉन, हाँ बैठो ना प्लीज। आगे क्या होता है, John pulls out a chair and sits down. वो जॉन जो है चेयर निकालता है, उस पर बैठ जाता है। तो देख रहे हो कैसे डिस्क्राइब किया गया है कैरेक्टर के लिए भी, एक्टर्स के लिए भी कि क्या क्या उनको करना है। Placing his coffee cup on the table, और वो अपनी कॉफी कप को टेबल पे रखता है। John snickering, hard at work I see, what's got you so focused. तो वो बताता है कि अरे बहुत ज्यादा मेहनत करी हो, क्या हुआ, क्या काम कर रही हो। Sara closes her laptop and leans back in her chair, taking a moment to collect her thoughts. Sara जो है वो अपने लैपटॉप को बंद कर देती है और वो चेयर पे से लीन बैक हो जाती है, मतलब ऐसे पीछे हो जाती है और थोड़ी देर के लिए वो कुछ सोचती है। ठीक है, तो देख सकते हो कि एक्टर के लिए भी सारे बताए गए हैं कि उनको क्या क्या करना है। सारा वियरली थकी थकी सी बोलती है, हाँ just trying to meet this deadline, it's been a crazy week. बस क्या करूँ, काम खत्म करना है, बस इस वीक का डेडलाइन था, काम खत्म करना है, बहुत बहुत हेक्टिक वीक था ये मेरे लिए। जॉन नोट्स सिंपैथेटिकली, जॉन ऐसे नोट करता है, हाँ हो सकता है। John, well you deserve a break, how about we grab dinner tonight, my treat. Sara hesitates, a mixture of exhaustion and gratitude evident on her face. तो जॉन जो है बोलता है वेल तुम्हें ब्रेक लेना चाहिए, क्या करें, चलो फिर आज डिनर करें और मेरी ट्रीट है ये, मतलब मेरी तरफ से ट्रीट है। सारा थोड़ी सी हेजिटेट होती है, फिर वो उसको खुशी भी होती है, अच्छा भी लगता है क्योंकि भाई इतनी मेहनत करी है तो उसको यू नो लड़के ने प्रपोज किया, तो वो कुछ कहते नहीं है। सारा सिंसियरली, ah that sounds great John, thank you. तो बोलते बहुत अच्छा है, चलो चलते हैं फिर। They share a smile, their connection palpable. तो वो दोनों एक दूसरे को स्माइल करते हैं और उनके बीच का एक कनेक्शन है जो इनविजिबल है पर वो हमें महसूस हो रहा है। पैल्पेबल होता है जो दिखता नहीं है पर महसूस होता है। John gently, great, it's a date then, I will pick you up at seven. तो बोलता है ग्रेट, तो ये डेट हुई, सात बजे मैं आपको पिक कर लूँगा। सारा नॉड्स, बोलते हैं yes. Hint of excitement in her eye से, आईज, तो उसकी आईज में एक एक्साइटमेंट सी है डेट पे जाने की। सारा सॉफ्टली, I will be ready, बोलते मैं रेडी रहूँगी। As John gets up to leave, John खड़ा होता है वहाँ से जाने के लिए। सारा वॉचेस हिम गो, उसको जाते हुए वो देखती है, स्माइल करती है। A new found sense Of hope in her heart, और तभी उसके दिल में एक you know एक, एक सेंस होता है, होप होता है कि यस अब कुछ कनेक्शन बिल्ड होगा और शायद आगे की लाइफ इसकी अच्छी होगी। John smiling, see you tonight, और बोलता है कि ठीक है आज रात को मिलते हैं हम लोग। सारा स्माइल्स बैक, सारा भी स्माइल करती है, feeding a sense of anticipation for the evening ahead, और वो सोचते हैं कि यस आज की शाम शानदार होगी। फेड आउट, तो ये देख सकते हो ये कट है। तो आपने देखा कि इस पूरे के पूरे स्क्रिप्ट के अंदर हमने देखा कि सबसे पहले क्या थी, हेडिंग थी, फिर डिस्क्रिप्शन था, फिर डायलॉग्स थे, और डायलॉग्स के साथ साथ यहाँ पर पैराथेंसिस भी थे और कैरेक्टर को किस तरीके से बिहेव करना है, किस तरीके से सोचना है, किस तरीके से एक्ट करना है, वो भी बताया गया था, और एंड में कट भी था, मतलब कि ट्रांजिशन भी था। तो I hope आपको समझ आ गया हो कि स्क्रिप्ट कैसे लिखते हैं। एक और एग्जाम्पल है उसको भी देख लेते हैं और इस वीडियो को हम खत्म करते हैं। तो स्क्रिप्ट ऑफ एन एक्सीडेंट, एक एक्सीडेंट का स्क्रिप्ट है ये, ये आ सकता है तो आप देख लो। सबसे पहले एक्सटीरियर मतलब बाहर का माहौल है, सिटी की एक स्ट्रीट है मतलब एक शहर की गली है, डे का समय है। The bustling city street in filled is filled with the cars and pedestrian going about their day. तो जैसा कि होता है रोजमर्रा की जिंदगी में कि एक रोड है जिसके ऊपर कार्स हैं, बहुत सारी गाड़ियाँ हैं, पेडेस्ट्रियन मतलब चलने वाले लोग हैं जो अपना दिन का जो भी रोज का काम करते हैं वो कर रहे हैं। Suddenly a screeching tires and a sound of loud crash echo through the air, और तभी जोर की आवाज आती है किसी टायर के रगड़ने की और क्रैश की आवाज आती है। Pedestrian stop in their tracks, सभी के सभी लोग रुक जाते हैं वहाँ पर अपनी अपनी जगह पर, turning to see what happened, और तभी सभी पलट के देखते हैं कि क्या हुआ। A car has collided with the bicycle at an intersection, तो चौराहा होता है, चौराहे पे एक कार एक बाइसिकल से टकरा जाती है। द साइकिलिस्ट सैम, तो यहाँ पे एक साइकिलिस्ट है जिसका नाम है सैम जो 20 इयर्स का है, lies on the ground, ground पे गिरा हुआ है, ग्रोनिंग इन पेन, और वो चिल्ला रहा है, कहरा रहा है दर्द में। पेडेस्ट्रियन वन शाउटिंग, पेडेस्ट्रियन वन चिल्लाते बोलता है कॉल एन एम्बुलेंस, एम्बुलेंस को कॉल लगाओ। Pedestrian two rushes to Sam side, kneeling down to check on him, और पेडेस्ट्रियन टू जो है वो, वो सैम के पास बिल्कुल जाता है, झुकता है और उसको देखने लगता है कि उसको क्या हुआ है। पेडेस्ट्रियन टू कंसर्न, कंसर्न होके बोलता है are you okay, can you hear me, क्या आप तुम क्या ठीक हो, क्या तुम मुझे सुन सकते हो। Sam struggle to sit up, वो मुश्किलों के साथ बैठता है, विंग, uh, विंसिंग इन पेन, और पेन में बहुत कर रहा है, बहुत रो रहा है। Sam grimacing, I think my legs broken, वो बोलता है कि, अ, मुझे लगता है कि मेरे पैर टूट गए हैं। The driver of the car Jenny thirties rushes out visibly shaken, तो ड्राइवर जो होती है वो एक लेडी होती है जिसका नाम जेनी होता है, जो 30 साल की होती है, वो जल्दी से कार से बाहर आती है और वो शॉक है ये देख के कि उसने क्या कर दिया। जेनी पैनिक, पैनिक हो जाती है, रोने धोने लगती है। I didn't see him, I am so sorry, मतलब मैं उसको देख नहीं पाई, मुझे माफ कर दो।
पेडेस्ट्रियन गैदर अराउंड, वहाँ पे भीड़ इकट्ठा हो जाती है। Some offering assistance while other direct traffic, जो कई लोग असिस्टेंस देते हैं, कई लोग ट्रैफिक को खत्म करने की कोशिश करते हैं, मतलब यू नो हेल्प करते हैं कि चलो चलो यहाँ से निकलो। अ पासिंग पुलिस ऑफिसर, तभी वहाँ से एक पुलिस ऑफिसर जा रहा होता है, arrives on the scene, scene पर आता है, taking control of the situation, और पूरी सिचुएशन को कंट्रोल में कर लेता है। Police officer to Jenny, Jenny से कहता है ma'am I need you to stay calm, we take care of everything. वो बोलते हैं कि मैम प्लीज आप शांत रहिए, हम सब कुछ देख लेंगे क्या हुआ है। एन एम्बुलेंस अराइव्स, एंबुलेंस तभी आ जाती है। इट्स सायरन्स वेलिंग, उसके सायरन बज रहा है, वहाँ वहाँ वहाँ, है ना। Paramedics rush to Sam side, paramedics मतलब जो डॉक्टर्स होते हैं वो सैम की तरफ जाते हैं, असेसिंग हिज इंजरीज, और उसकी इंजरीज को देखने लगते हैं, उसकी चोट को देखने लगते हैं। Paramedics to Sam, we are going to take care of you, just try to stay still. तो वो बोलते हैं कि तुम शांत रहो, कुछ नहीं होगा, हम तुम्हें देख लेंगे, तुम्हें ठीक कर देंगे। The paramedics carefully lift the Sam onto the stretcher, stretcher पे उठ-, उसको उठाते हैं and load him into the ambulance, और उसको एम्बुलेंस में डाल देते हैं। And ambulance pulls away, ambulance वहां से चली जाती है। Jenny watches tears streaming down her face, और जो उसकी आंखों से आंसू गिर रही होती है और वो एम्बुलेंस को जाते हुए देखती है। जेनी विस्परिंग, वो बहुत धीमी आवाज में बोलते हैं आई डोंट मीन टू, मतलब मैं नहीं करना चाहती थी। The police officer approaches Jenny, police officer Jenny के पास जाता है, ऑफरिंग हर एश्योरेंस, रीअश्योरेंस, उसको रीअश्योरेंस दिलाता है, मतलब उसको शांत करता है। Police officer, it's going to be okay, let's get your statement, सब ठीक हो जाएगा, आप बस हमें अपना स्टेटमेंट दे दिए दीजिए। The scene fades at the city street returns to the usual rhythm, और तभी सीन खत्म होता है और लोग जो है इधर उधर अपने अपने जगह पे जाने लगते हैं, अपने अपने घर जाने लगते हैं। But impact of the accident lingers in the air, और अभी भी लोगों के दिल और दिमाग में वो एक्सीडेंट का वो एक होता है ना फीलिंग है कि एक्सीडेंट हुआ था, और तभी ये सीन खत्म हो जाता है। तो आई होप आपको एक स्क्रिप्ट राइटिंग लिखनी आ गई होगी और आपको समझ आया होगा कि आपको कैसे एक स्क्रिप्ट लिखनी है, किस टॉपिक पे, कैसे कैसे टॉपिक पे आप लिख सकते हो, क्या उसका फॉर्मेट होता है, क्या क्या एलिमेंट होते हैं स्क्रिप्ट के। और अगर आपको मेरे पढ़ाने का तरीका अच्छा लगता है और आपको समझ आता है जो भी मैं आपको समझाता हूँ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, और कमेंट सेक्शन में आप मुझसे कोई भी डाउट पूछ सकते हैं। शेयर कीजिए इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सो दैट कि मैं ऐसी वीडियोस और भी बनाता रहूं।